श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे जया एकादशी कब है, क्या पूजा विधि है, क्या हमें ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे घर में SUKH SAMRIDHI बरकत होने लगे, नकारात्मक शक्तियां बाहर होने लगे घर से और घर में खुशहाली बनी रहे। दोस्तों सभी चीज़ें जानेंगे, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। छोटी सी वीडियो है, पूरी देखिएगा। अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, जो आगे वीडियो मिलती रहे, बाद में आप भूल जाते हैं। हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। दोस्तों क्या होता है, एकादशी का दिन जो होता है बहुत महत्वपूर्ण होता है। इस दिन माँ लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की पूजा करने से घर में SUKH SAMRIDHI बरकत बनी रहती है, घर में खुशहाली आती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है एकादशी के व्रत से। एकादशी का व्रत रखने से सभी मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। विधि विधान से यदि पूजा पाठ किया जाए एकादशी के दिन तो सारी विपदाएं भी टल जाती हैं। कुछ ऐसे छोटे छोटे उपाय हमारे शास्त्रों में लिखे गए हैं जिससे घर में SUKH SAMRIDHI बरकत बनी रहती है। दोस्तों तुलसा जी का पौधा तो हर घर में होता है, लेकिन कुछ ऐसे नियम होते हैं तुलसा जी रखने के जो सभी को रखने चाहिए। कुछ लोग उन नियमों का पालन नहीं करते हैं और तुलसा जी सूखने लगती हैं और तुलसा जी घर में सकारात्मकता नहीं देती हैं। उनकी विशेष पूजा पाठ करनी चाहिए आपको। अगर आपके घर में तुलसा जी हैं तो एक दिया जो है शाम को ज़रूर जलाना चाहिए, रोज़ एक जल का लोटा ज़रूर चढ़ाना चाहिए, जिससे घर में SUKH SAMRIDHI बरकत बनी रहे। उपाय जान लेते हैं दोस्तों, एकादशी के दिन क्या उपाय करना है। विष्णु भगवान की अति प्रिय होती हैं तुलसी। अगर तुलसी सेवा आप अपने घर में करेंगे तो घर में SUKH SAMRIDHI बरकत बनी रहेगी। सबसे पहले जान लेते हैं उपाय। अगर आपकी कोई भी मनोकामना है तो एकादशी के दिन क्या करना है, आपको एक धागा लेना है। आपको सूत धागा कहीं भी मिल जाएगा, बाजार से ले आइए। जो जोत का जो धागा होता है, आप मांगेंगे कि जोत बत्ती जो बनाने का कार्तिक के महीने में जो प्रयोग होता है सूत का धागा, जिसे हम जनेऊ भी बनाते हैं, उसको धागे को सूत का धागा ले आइए। उसे थोड़ा सा हल्दी में रंग लीजिए। उसे बिल्कुल अपनी लंबाई के अनुसार लेना है। लंबाई जितनी भी जिसकी भी मनोकामना है उसे अपनी लंबाई के अनुसार उस धागे को ले लेना है। मनोकामना कहते हुए तुलसी जी में ये बांधना है। याद रहे एकादशी के दिन तुलसी जी में जल नहीं चढ़ाना है आपको बिल्कुल भी, बस आप ये धागा बांध सकते हैं। रविवार को तो बिल्कुल छूते भी नहीं है, एकादशी के दिन ही आपको ये करना है। एकादशी के दिन अपनी लंबाई के अनुसार धागा लेकर उसमें बांध दीजिए मनोकामना कहते हुए। जब आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी तो उस धागे को आपको खोल के जो केले की जड़ है उसमें आपको रख के आना है, प्रसाद चढ़ा के आना है। और मतलब प्रसाद इसलिए चढ़ाया जाता है दोस्तों कि हम हमारी खुशी में हम मीठा कुछ कहते हैं ना, मीठा मुँह कराते हैं, तो प्रसाद भी चढ़ा के आना है और धागा पीपल केले की जड़ में आपको रखना है। वो दूसरा उपाय जान लेते हैं। यदि आप, आप बहुत ही ज़्यादा आर्थिक तंगी हो रही है, घर में SUKH SAMRIDHI नहीं है, तो आपको क्या करना है, एक सिक्का लेना है, एक रुपये का ले लीजिए और उसको अपनी तुलसा जी के अंदर गाड़ के रखिए। देखेंगे घर में कैसे SUKH SAMRIDHI बरकत बनी आती है। करके देखिएगा, बहुत ही अच्छी उपाय है। तुलसा जी में एक सिक्का जरूर गाड़ के रखिएगा, इससे घर में SUKH SAMRIDHI बरकत बनी रहती है। बस इतना ही। तुलसा जी से उपाय बहुत सारे हैं, मैं ज़रूर लाऊंगी वीडियो में और ज़रूर देखिएगा। अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।